नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले बी ओ बी स्टॉक के बारे में, यानी कि bank of Baroda stock के बारे में। ये बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है। लगभग यहाँ पे इसकी प्राइस चल रही है वन हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीज़ के आसपास। तो इस उसके ऊपर आपने देखा रहेगा आज के दिन में लगभग आठ परसेंट के जोरदार जंप है स्टॉक में। तो उसके पीछे बहुत ही बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। न्यूज़ को भी देख लेंगे। उससे पहले मैं आपको disclaimer देके बताना चाहूँगा, देखिए सीधा वीडियो देख के इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश मत कीजिए, खुद का स्टडी कीजिए। आगे जाके आपका खुद का स्टडी आपको stockmarket के लॉसेस से बचा सकता है। डायरेक्ट किसी की वीडियो देख के इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही रिस्की साबित हो सकता है। ये तो था disclaimer. तो चलिए एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है, न्यूज़ को भी कवर कर लेते हैं। जैसे कि आपको पता रहेगा आज के दिन में सेवन परसेंट की उछाल है, उसके पीछे दो एग्जैक्टली स्ट्रॉन्ग रीजन है। यहाँ पे देख सकते हैं lower provisions and improve asset quality. देखिए प्रोविजन मतलब बैंक स्टॉक में क्या रहता है, फॉर द एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, आपने किसी को सौ रुपये दिए है उधारी, तो आप क्या करेंगे, आपको लगता है वो आगे जाके वो आपको पैसा डुबा देगा, तो आप लोग क्या कंसिडर करते हैं, देखिए मेरा तो पैसा आएगा नहीं आएगा बाद में देख लेंगे, लेकिन आप अभी तो आप लोग क्या कंसिडर कर रहे हैं कि पैसा डूबने वाला है, तो आप इसको प्रोविजन बोल सकते हैं। तो बैंकिंग स्टॉक में कैसा रहता है, बैंकिंग कंपनी में तो कोई बैंक है, for the example bank of Baroda है, तो उसने लगभग सौ लोगों को यहाँ पे लोन दे के रखा है, तो bank of Baroda को क्या लगता है आगे जाके इसमें से बीस लोग जो है पैसा डुबा देंगे क्योंकि उनके ऊपर बहुत ही कर्जा है, आगे जाके बीस लोग पैसा नहीं देंगे, तो bank of Baroda क्या कंसिडर करेंगे, चलिए इनका पैसा साइड में रखते हैं, हम ऐसा कंसिडर करते हैं पैसा डूबने वाला है बीस लोगों का, वो हम लोग कंसिडर नहीं करते। और जब क्वार्टर टू क्वार्टर जो रिजल्ट डिक्लेयर होता है वहाँ पे वो लोग दिखा देते कि प्रोविजंस में उस पैसे को डाल देते, मतलब bank of Baroda ये सोच रहे कि आगे जाके पैसा अपने को नहीं मिलेगा, सिर्फ अस्सी अस्सी लोगों से पैसा मिलने वाला है। तो ये तो प्रोविजंस, इसको इन शॉर्ट बोल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया, लोअर प्रोविजंस यहाँ पे किया है bank of Baroda ने। कोई भी बैंक अगर उसके प्रोविजंस में डिक्रीजेस होता है वो घटता जाता है तो बैंक के लिए बहुत ही अच्छा साइन रहता है आगे आने वाले फ्यूचर में। ये तो था पहला न्यूज़। दूसरा न्यूज़ भी यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, जैसे कि आपको पता रहेगा क्वार्टर थ्री के रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे, तो वहाँ पे bank of Baroda के स्टॉक में जो है क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में यहाँ पे लगभग उनको एक जो रहता है डबल हो गया उनका प्रॉफिट। मतलब क्या होता था, पहले दिसंबर 2020 में 1000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, अभी 2000, दिसंबर 2021 में लगभग 2100 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। मतलब उनका जो नेट प्रॉफिट दुगना हो गया है। एक बहुत ही बड़ा साइन होता है बैंक स्टॉक के लिए, फिर बैंकिंग कंपनी के लिए कि उनका उनका नेट प्रॉफिट डायरेक्टली दो गुना बढ़ गए। तो ये तो था दो एग्जैक्टली न्यूज़। तो उसके ऊपर से आज के दिन में आपने देखा रहेगा लगभग सात परसेंट के एक जोरदार जंप है bank of Baroda में। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। यहाँ पे आप लोग बी ओ बी के जो है एक महीने के रिटर्न चेक कर सकते हैं। जो एक महीने के रिटर्न जो लगभग थर्टी वन परसेंट की जंप दिख रही है। छः महीने के रिटर्न चेक कीजिए लगभग फोर्टी वन परसेंट के रिटर्न है। और यहाँ पे आपने एक साल के रिटर्न चेक करेंगे लगभग फोर्टी टू परसेंट के रिटर्न दिख रहे हैं। पाँच साल का लंबा चार्ट पैटर्न देख लेते हैं, लगभग देख रहे माइनस थर्टी एट परसेंट की गिरावट है। मतलब इन शॉर्ट अभी तो इन्वेस्टमेंट के लिए इतना अच्छा स्टॉक नहीं रहा, आपको क्वार्टर टू क्वार्टर अभी फिलहाल रिजल्ट चेक करते रहना चाहिए आगे आने वाले दो तीन क्वार्टर में, और ईयर टू ईयर यहाँ पे कंपेरिजन करना चाहिए। अगर क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू यहाँ पे, पे bankofbaroda कोई बढ़ोतरी दिखा रही है, नेट प्रॉफिट ज़्यादा दिखा रही है, तो आप जाके ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अभी तो फिलहाल ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए bankofbaroda stock अच्छा नहीं है। अगर आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है तो मार्केट में तीन दिग्गज बैंक है, जैसे कि एच डी एफ सी बैंक है, उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक है, उसके बाद आई सी आई सी आई बैंक है, और चौथा बैंक आपको चाहिए जो है S B I. S B I थोड़ा लास्ट में ऑप्शन रखे, लेकिन फिलहाल ये तो तीन बहुत ही बड़े दिग्गज बैंक है। अगर आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है तो एच डी एफ सी साथ के जा सकते हैं, उसके बाद कोटक और आई सी आई सी के साथ जा सकते हैं। ये तो था आज का न्यूज़। आपका खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए और स्टॉक में इन्वेस्ट करना या नहीं करना है सोच लीजिए। और अगर आपको वीडियो और न्यूज़ अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं।